Hi everyone, welcome to Abhimanyu IAS. My name is Rohit Garcha and this series is called To the Point. एक ऐसी सीरीज जहां पे हम लोग current affairs को डिस्कस करते हैं बहुत प्रिसाइज वे में आपके प्रीलिम पॉइंट ऑफ व्यू से कि ऐसे कौन से टॉपिक्स हैं जिनको प्रीलिम के अंदर पूछा जा सकता है और उन टॉपिक्स के अंदर ऐसी कौन सी चीजें हैं जो प्रीलिम्स के अंदर पूछी जाएंगी, तो उसका एक बहुत ब्रीफ वीडियो फॉर्मेट के अंदर जो है हम आपके लिए लेके आते हैं। And Abhimanyu IAS is a platform which prepares you for your UPSC and various state civil services examination, and has uh, Abhimanyu IAS has more than uh, three, uh, 23 years of experience in this particular field and has given out more than 2200 positive results since 1999. और To the Point के अंदर जो हमारा आज का टॉपिक है that is Yuva Sangam, which is again a new portal that has been developed ताकि क्लोज टाइज बिल्ड हो सके between the youth of North East in India, North East region and rest of India. So इन दिनों में इसके ऊपर बहुत ज्यादा काम चल रहा है कि हम नॉर्थ ईस्ट इंडिया को कैसे इंटीग्रेट कर सकते हैं कंप्लीटली यहाँ पे, and this is one of the ways जिसके थ्रू इसको है ना, one of the legs of the very large chair जिसके अंदर हम ये करेंगे कि youth of north east region को हम बाकी इंडिया के साथ में जो है वो टाइज बिल्ड कराएंगे, क्लोज टाइज बिल्ड कराएंगे। तो Yuva Sangam एक वो पोर्टल है, तो मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन जो है उसके अंडर ही रहने वाला है। अगेन क्योंकि आ, हम यूथ की बात कर रहे हैं तो मोस्टली हम जो टारगेट करेंगे सरकार के थ्रू वो स्टूडेंट्स के थ्रू ही हो पाएगा इसको। चलिए आगे चलते हैं, थोड़ा देखते हैं ये कि कैसे है, ये क्या है। The Yuva Sangam is an initiative to build close ties between the youth of North East region and rest of India under the spirit of एक भारत श्रेष्ठ भारत। तो देखो, अगर Yuva Sangam के ऊपर कोई सवाल आया, और वैसे वो बहुत सिंपल सवाल होगा कि कुछ किस मिनिस्ट्री के अंडर है, है ना, या ये क्या कर रहा है, कुछ इस टाइप की चीज उसके अंदर होगी। और हो सकता है कि मल्टीपल स्टेटमेंट्स हो कि which of the following is correct के उस स्टेटमेंट फॉर्म में आ जाए। तो ये उसकी जो स्पिरिट है इसके ऊपर भी पूछा जा सकता है। कोई मतलब ना कोई बहुत बड़ी बात नहीं होगी, बहुत out of the blue question नहीं होगा, क्योंकि ये इसके मैनिफेस्टो में बहुत क्लियरली जो है वो मेंशन किया हुआ है कि एक भारत श्रेष्ठ भारत के अंडर है, ये आपको देखने को मिलेगा। Yuva Sangam embodies the philosophy of our rich culture, our glorious history and ancient heritage. Right? Again, uh, same philosophy. The youth between the ages of 18 and 30 will take part in this program. Again, an important point, क्योंकि यहाँ पे एज दे दी है, अब यूथ वहां पे बोला है, वैसे देखो डेफिनेशन के थ्रू ये क्लियर हो जाता है, बट इसमें अपर लोअर ये दोनों हैं, तो अगर कोई सवाल चेंज करने को आएगा या टेढ़ा सवाल करने को आएगा तो 30 का 25 किया जा सकता है कि 18 से 25 तक है, 18 से 24 तक है, जो कॉलेज वाली एज होती है ना, क्योंकि स्टूडेंट्स को टारगेट करना है मेनली, राइट। तो ये चीज हमने जो है थोड़ा सा केयरफुल रह के इसको भी जो है हमने ध्यान में रखना है। Over 20,000 youth.
Will travel across India and gain a unique opportunity of cross cultural cross cultural learning. वही मुद्दा इसके अंदर भी, जब हम बात कर रहे हैं कि हमें नॉर्थ ईस्ट को इंटीग्रेट करना है तो सबसे इजी और सबसे वो मक्खन सा मेथड जो रहेगा वो यही रहता है कि आप कल्चरली जो है एक दूसरे से अवेयर करवा दो। फॉर एग्जाम्पल, अगर आप कहीं घूमने जाते हैं, कोई आपका दोस्त है जो किसी बाहर वाले रीजन से जो है वो बिलोंग करता है, तो how do you introduce this friend to other group of friends कि ये उस रीजन से है, और उसके बाद में उस रीजन पे बातें शुरू होती हैं एंड सडनली यू सी कि यार हाँ इंटीग्रेशन तो होगी है फ्रेंड्स की, राइट। तो कुछ वैसे है कि क्रॉस कल्चरल लर्निंग इसके थ्रू होगा। Through the course of the program students will interact with each other in the areas of, see अब यहाँ पे देखना कि कैसे इंटीग्रेशन होती है, किसके through, language, literature, cuisine, festivals, cultural events and tourism. तो अगर आप थोड़ा सोचोगे ना तो आप भी इन्हीं, इन्हीं चीजों में बात करते हो। अगर कोई आपको ऐसा कोई फ्रेंड आपका बन जाता है जो कि आपके रीजन से नहीं है, तो यही सब होता है, अदर देन दी वेदर, हालांकि वो टूरिज्म में कवर हो जाएगा। They will get a first hand experience of living in a completely different geographical and cultural scenario. तो ये Yuva Sangam के अंदर जो है आपको देखने को मिलेगा। सिग्निफिकेंस इसकी बहुत शॉर्ट में देख लेते हैं। वैसे तो देखिए ये प्री का पार्ट नहीं है, but consider this bonus content. The program will give an opportunity to see, know and understand India and do something for the country. This is yet another initiative for cementing the bond between the Northeast and rest of the India. बहुत सारे और भी प्रोग्राम्स हैं, आई वुड सजेस्ट कि you make a list. आप इंटरनेट पर अगर जाएंगे तो ऑलरेडी इन प्रोग्राम्स की लिस्ट आपको मिल भी जाएगी, राइट। तो ये थोड़ा सा कवर करके रख सकते हैं क्योंकि ये टॉपिक थोड़ा करंट uh, में चल रहा है, थोड़ा गर्म टॉपिक है, तो हो सकता है और चीजें जो हैं इसके अराउंड आपको वो भी जो है देखने को मिलेगी। Yuva Sangam will celebrate India's diversity, rejuvenate the spirit of oneness and highlight the strength of India's democracy. Again a line जिसके साथ आप बहुत इजीली किसी मेंस के आंसर को क्लोज कर सकते हो या किसी एसे को बहुत ही ब्यूटीफुल तरीके से क्लोज कर सकते हो। ऑलराइट, so this was today's topic. Uh, my name is Rohit Garcha. Uh, thank you for watching.